मां नर्मदा जयंती पर नर्मदा के दोनों घाट पर ब्रह्म मुहूर्त में श्रद्धालुओं ने नर्मदा स्नान कर पूजन अर्चन कर दीपदान किया। जयंती महोत्सव में नगर सहित आसपास के क्षेत्रों से हजारों श्रद्धालु अल्प सुबह आयोजन स्थल पर पहुंचे थे, जहां मां नर्मदा जी के पूजन अर्चन कर भक्तों ने मां रेवा का जन्मोत्सव हर्षोल्लास के साथ मनाया। बड़वा के नवाघाट खेड़ी स्थित नर्मदा घाट पर दोपहर 12 बजे 50,000 से अधिक श्रद्धालु आयोजन में शामिल हुए। मां मेकल सेवा संस्था द्वारा आयोजित 8 दिवसीय नर्मदा जयंती महोत्सव का भव्य आयोजन महाआरती और भंडारे के साथ संपन्न हुआ। जयंती महोत्सव के अंतर्गत प्रतिदिन सुबह और रात्रि नर्मदा जी की महाआरती और व्यास बंधु भजन मंडली द्वारा सुमधुर भजनों की प्रस्तुति दी गई। इसी के साथ वेद पाठी पंडितों द्वारा नर्मदा जी का 8 दिवसीय सहस्त्र पूजन किया गया। शनिवार को नर्मदा जयंती के अवसर पर सुबह 9 बजे मां नर्मदा जी का दूध अभिषेक किया गया, जिसके पश्चात दोपहर 12 बजे जीवन दायिनी मां नर्मदा जी का जन्म उत्सव हजारों तादाद में उपस्थित भक्तों ने धूमधाम से मनाया। सनावद से प्रभु दोगिया की रिपोर्ट।
श्रेष्ठा रुद्रदेहाद् विनिश्रिता तारयेत सर्वभूतानि स्थावराणि चराणि च। नर्मदा नदी का जो महत्व सारी सरिताओं में श्रेष्ठ है। नर्मदा जी जो है हमारी वो सारी सरिताओं में श्रेष्ठ है, ऐसा पद्म पुराण में उल्लेख है। और आज नर्मदा जयंती के इस पावन अवसर पर नर्मदा के दोनों तटों पर अमरकंटक से भड़ूच तक महोत्सव लगातार चल रहे हैं। इसी उत्सव के अंतर्गत में यज्ञ का पूर्णाहुति आज हुई है। नर्मदा जी का सैकड़ों लीटर दूध से उनका अभिषेक संपन्न हुआ है। विशाल भंडारा चल रहा है। नर्मदा जी की 108 दीपों से नियमित आरती हो रही है और आज विमान के द्वारा पुष्प वृष्टि होगी।
हो गई।
धार्मिक जनता यहाँ पर लाभ ले रही है। पुष्पवृष्टि विमान लगातार कर रहा है आके। और नर्मदा जी का जो महत्व है, नर्मदा सरिताम श्रेष्ठा, उसमें ये बताया है पद्म पुराण में कि नर्मदा के तीर्थों में जाने अनजाने में भी कोई यदि चले जाए, एक बार भी जीवन में चले जाए, तो वो सारे कलमशों से मुक्त हो जाएगा। कलमश अर्थात सारे पापों से रहित हो जाए। कोई नर्मदा के किसी भी तीर्थ में चले जाए एक बार, ये सारा उल्लेख हमारे पद्म पुराण में है। और नर्मदा जयंती का महोत्सव हम आप सब मिलकर नर्मदा के उत्तर तट पर, दक्षिण तट पर, दोनों तटों पर धार्मिक जनता के साथ लाभ लेते हुए मना रहे हैं। मात श्री नर्मदे।
पंडित जी, शुभ नाम क्या आपका?
रितेश व्यास।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल sw24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।